आईए, आज हम बनाते हैं आईसीन सुगर. आईसीन सुगर घर में बनाने के लिए एक जममच पॉन फ्लार पाउडर, एक कटोरी क्रेश्टल सुगर, सकर जो कि हम डेली यूज करते हैं, और आईसीन सुगर बनाते समय हमें ध्यान देने वाली बात है, कि हम जो जाल यूज कर रहे हैं, वो बिल्कुल सूखा होना चाहिए, उसमें पाने नहीं हो. अब हम आईसीन सुगर बनाने के लिए रियांडर को मिक्स के लगा कर और इसमें एक कटोरी सकर डालेंगे. आईसीन सुगर मार्केट में भी आसानी से अबलिबल है, बट मार्केट में आईसीन सुगर थोड़ा महंगा मिलता है, और घर में इसको आसानी से बनाया जा सकता है. आईसीन सुगर फ्रोश्टिंग बनाने के लिए या एक के उपर छिड़कने के लिए प्योग किया जाता है. तकर जब हम ग्राइंडर में तीज़ते हैं, तो इस बीच में चिपकने लगती है इस ग्राइंडर के, और तो इसको हम बीच में चला देंगे, और इसमें अब हम कौन फ्लाव पावडर मिलाएंगे? कौन फ्लाव पावडर भी आसानी से मार्केट में लिए जाता है? इसको हमें तब तक कीजना है जब तक कि यह मैदे जितनी बारीक न हो जाए। यह देखे है हमारी icing sugar पयार हो गया है। इसको घर में रखने का तरीका है कि हम इसे एर टाइट डिपे में रखेंगे जिसे कि आप इसको घर में दो महीने तरफ तक करीब इस्टोर करके रख सकते हैं। आइसिन सुगर घर में बनाना बहुत आतान है। और मेर्केट में थोड़ी सी महगी मिलती है। घर में आप आतानी से बना सकते हैं। और इसको केक पर सजाने के या पेस्टिक बनाने के और केक बनाने के भी यूज़ कर सकते। यदि आपको आज़ी सुबर बनाने का तरीका मेरा अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सबना ध्यान रखें। धन्यवाद।